अडानी-हिंडनबर्ग मामले में सुप्रीम कोर्ट लगातार ताबड़तोड़ फैसले ले रहा है। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने फोर्ब्स की रिपोर्ट को रिकॉर्ड पर लेने से इनकार कर दिया है। सोमवार सुबह एक याचिकाकर्ता की ओर से इस संदर्भ में आग्रह किया गया था, जिसको सीजेआई ने ठुकरा दिया। आपको बता दें, कांग्रेस नेता जया ठाकुर ने याचिका दायर की थी। 17 फरवरी को भारत के मुख्य न्यायाधीश की अगुवाई वाली बेंच ने भारतीय निवेशकों की सुरक्षा के लिए नियामक उपायों की समीक्षा करने के लिए एक समिति गठित करने का आदेश सुरक्षित रखा था। आज याचिकाकर्ताओं में से एक डॉक्टर जया ठाकुर के वकील एडवोकेट वरुण ठाकुर ने बेंच से फोर्ब्स की रिपोर्ट को रिकॉर्ड में लेने का अनुरोध करते हुए कहा कि इसे बाद में प्रकाशित किया गया है, जिस पर सीजेआई ने कहा कि हम इसे रिकॉर्ड में नहीं ले सकते हैं। इससे पहले 17 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट में अडानी-हिंडनबर्ग मामले को लेकर सुनवाई हुई थी। सेबी के लिए पेश सॉलिसिटर जनरल ने कमेटी के सदस्यों के नाम और उनके अधिकार पर जजों को सुझाव सौंपे। सॉलिसिटर ने कहा था कि हम चाहते हैं कि सच सामने आए, लेकिन बाजार पर इसका असर न पड़े। किसी पूर्व जज को निगरानी का जिम्मा सौंपने पर कोर्ट फैसला ले सकता है। जिस पर सीजेआई ने कहा कि आपने जो नाम सौंपे हैं वह दूसरे पक्ष को न दिए गए तो पारदर्शिता की कमी होगी, इसलिए हम अपनी तरफ से कमेटी बनाएँगे, हम आदेश सुरक्षित रखेंगे। सुनवाई के दौरान वकील विशाल तिवारी ने कहा कि कंपनियाँ अपने शेयर की अधिक कीमत दिखाकर लोन लेती हैं, यह भी जाँच के दायरे में होना चाहिए। वहीं वकील एमएल शर्मा ने कहा कि शॉर्ट सेलिंग की जाँच हो। सीजेआई ने कहा कि अपनी याचिका दाखिल की है तो बताइए कि शॉर्ट सेलर क्या करता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हिंडनबर्ग मामले में एमएल शर्मा ने कहा कि इनका काम बिना डिलीवरी शेयर बेचना और मीडिया के जरिए भ्रम फैलाना है, जिस पर जस्टिस नरसिम्हा ने कहा कि मतलब शॉर्ट सेलर मीडिया के लोग होते हैं। शर्मा ने कहा कि जी नहीं, यह मार्केट प्रभावित कर लाभ कमाने वाले लोग हैं। प्रशांत भूषण ने कहा कि हम कोर्ट की निगरानी में एसआईटी या सीबीआई जाँच की मांग कर रहे हैं। सीजेआई ने कहा कि यानी आपने मान लिया है कि कुछ गलत हुआ है। भूषण ने कहा कि अडानी कंपनियों के 75 परसेंट से ज़्यादा शेयर खुद प्रमोट या उनसे जुड़े लोगों के पास हैं। सीजेआई ने कहा कि आप अपने सुझाव दीजिए।